हेलो स्टुडेंट्स आज आज आपराथा नेक्ट लेक्टर करन जा रहे हैं लेक्टर नूमबर सेकेंड चप्र कर दें पर यह एज इसक्स कर जा रहे हैं आपर रूर्स के देए असी कोफिशन करने हैं कि वह बड़े इसली साइड कर साथ बिया साथ पहला लिखोंगे गिवन एक्वेशन इव की एक्वेशन है एक्स क्योब प्लास के एक्स सुकेर प्लास लेमडा जीरो एक्वेशन है यह इदे रूर्स केड़े केड़े या फिरस रूर्स आर फिरस रूर्स आर वो है गया 3,6 पिर माइनस 2 फिरस नी करनांगे संब और रूर्स एक चीद उसी मैं तम दास दमा यदे रेच्चे एक्स की बदा कॉफिशन्ट या फिर एक्स केर दा यदे रेच्चे एक्स दा कॉफिशन्ट मिसिं गया तुसी उन्हों जीरो एक्स लेग साख दे यह उन्हों पर लेखाना पावे एथो सानू सम अफ रूर्स मेंना एथो सानू सम अफ रूर्स टेकन टू एट ए टाइम एथो सानू प्रोड़क्ट अफ रूर्स मिलेगा ठीक है जी एथो सानू की मिलेगा प्रोड़क्ट अफ रूर्स जी तो मिलेगा प्रोड़क्ट अफ रूर्स sum of roots करिए, sum of roots दा की फर्मूला सी, minus b upon a, केंदा मी ने गया, k upon 1, इदर सी जो roots given है, और सम करांगे, 3 plus 6, minus 2, minus k, यह होगे 9, 9 जो 2, minus करोगे 7, minus k, so k दी value, मिलगी, minus 7, इफाइंड करना से असी, find value of k, lambda, k दी value मिलगी, और lambda दी केंदे मिलेगी, क्योंकि जित्थों सान प्रड़क्ट ओफ रूट्स मिल दे या, उथे lambda प्राज़र प्रज़र दे या, so, प्रड़क्ट ओफ रूट्स करना पहेगा, प्रुड़क्ट ओफ रूट्स, जेड़े ता डेचों ड्रेक्ट इस लेक्ट्स दे पहुंचे, यह पहले लेक्ट्स नमबर वान नो, वाज करना, फेर यह एक्ससाइब दोना नो, समझ आएगी, क्योंकि तेना रूट्स या, और या प्रड़क्ट में चे देखना होंदा, इवनिया के और या, तेना रूट्स है, तना दी प्रड़क्ट करनी, और यह उस करके, माइनस उदा हुदा होँआ होँगे, λैमडा ओवर वान, lambda over 1 केड़ केड़ रूर से आ 3 6 into minus 2 minus lambda so lambda दी वेल्यू आगी 36 छीका जी so lambda दी वेल्यू आगी 36, ओ रसी कराऊं के next question next question solve x5 minus x4 plus 8x2 minus 9x minus 15 equal to 0 given that under root 3 and 1 minus 2 iota are 2 of its roots जिन्हें भी roots है ना उनना दे जो ना में 2 roots given दते हुए है सब देखनों लगे रहा कि 2 दते हुए है असर चार root दते हुए है क्योंकि ए इर्राशनल root है ए कंप्लेक्स root है तो मैं कल दे लेक्टर दस्वासे जड़े कंप्लेक्स roots होँदे हुए हमेशा पेर चुह detto ठीकि है जी जड़े माइनस X पूर देखो X क्यूब वाला है नू उन्हों इदा लेख लेकरो नीता तर नू अब लेखा कैसागदा जिए कोई मिसिंग या तो उदे ना 0 कोफिशिन लगा कि उन्हों तुसी लेखना है यदि होड़ा आपा रूर्स स्पोस करने है कुछ गिवन रते हुए या कुछ आपा लिखांगे Let its rules be केड़े केड़े रूर्स गिवन है या एक अंडरूर्ट 3 गिवन है क्योंकि यह मेशना पेर चूंदे इस रैशनल रूर्स स्वेदे नाल माइनस अंडरूर्ट 3 भी रूर्ट होएगा इसी तरीके 1 माइनस 2 योटा रूर्ट है आ इदा कजू गिड़ जड़ा 1 प्लास 2 योटा भी रूर्ट होएगा किन्हें होगे टॉटल 4 होगे चाहिए देखेंगे इसी 5 एक स्पोस करनो अपने को लोग अलफा और इसी करांगे सम अफ रूर्स सम अफ रूर्स फार्मूला की सी माइनस बी ओवर ए माइनस वान ओवर वान यवान आ गया एदर से सम अफ रूर्स करांगे अंजे अंडरोर 3 पहला रूर्ट दूसरा है गा माइनस अंडरोर 3 उस तो बाद है जे वानना माइनस 2 योटा उस तो अगला हैगा 1 प्लास 2 A उटा प्लास अलफा इस इकोल टू 1 माइनस माइनस प्लास ठीक है जी ये चारो पंजो रूड़ दा सी साम कर लिया इदे नाल एट हेक्टर कैंसल आउट इदे नाल एकैंसल आउट की बचेया 1 प्लास वाने 2 2 प्लास अलफा 1 so alpha the value 1 मिल गी so हम साम सारे roots ही मिल गे चार्थ पहले पता सी alpha the value भी आगी so ओल रूर्स all roots आर केड़ wanna click on under row 3 might of 9 1 minus 2 योटा 1 प्लास 2 योटा alpha the value होने होने आपma find कीती है एक बार answer भी च्यक कर लिया जावे फौर्थ कुश्चन दा डीप आट बेलकुल ठीक है अब माइनस वन असी उतर जाके माइनस वान ठीक है जी टू, बान माइनस टू किना आओडा माइनस वान सो माइनस वान आएगा स्वेक रूट आगया माइनस वान पांजने पांज रूटी मिल गे होड़ सी करना जा रहे हैं, next to question number five. Question number five करना जा रहे हैं. My creation, this has two roots whose sum is zero solid. Two roots करने एदान दे हैं, जनना दा sum is zero होगा. जिस तरह, for example, एक हो सागदा 4, एक माइनस 4, जिक 6 होगा, जिक 6 होगा, जिक 10 या दिक 10 होगा, मतलब स्ट्रीके दे रहे हैं, दो roots तेदान दे हैं, जनना दा sum करने एदान दे आंसर zero होगा. इस question में एदान क्या जासागदा सी? One root is the negative of other. इस तरीके भी, जे कहादे हैं, ता method से में करना, कि इवर एदान कहादे हैं, there are two roots equal in magnitude, but opposite interaction, ता में इससे तरीके question करना. So, given equation is, given equation is x cube minus 3x square minus 16x plus 48 is equal to 0. 48 is equal to 0. एदे हम आपा roots के स्रीके लेने, let its roots be. केड़े कड़े लेने, एक alpha एक minus alpha. दो roots एदाल है, कि उनना हम आड़ करें, एक alpha, एक minus alpha. एक रहे गया हो, आपा बीटा स्भूच कर लेने, एक तेने root इस तरीके लेने करो, जदो ए क्या होगे? एक sum of two roots 0. Two roots हो sum 0 के देन, चाहे के देन, sum of two roots 0 के देन, चाहे के देन, one root is negative of other, जहां एक देन, two roots equal in magnitude, but opposite in direction. direction, direction वक्री वक्री हो, मैं कहने दा मीनिगा, जह पॉस्टर वे आते, इने, एक देने, है, equal हो, mod find करोगे, ता equal आएगा, minus 4 दा, mod किना होंदा, 4, एदा भी alpha ना, mod, एदा भी alpha ना, so equal in magnitude, opposite in direction. तो इस तरीके वक्री वक्री तरीके ने स्टेरिम में आसागा दिया है, बुक्त चुका भी इस तरीके देन, सारे होंदा method से, sum of roots करना, आसी पहले, sum of roots, कि नाना सी minus, minus 3 over 1, sum करी ये alpha, minus alpha, plus beta, 3, ये ता cancel out हो गया, so sum of beta मिल गया, 3, और इस तो गये करन दे, जड़े method हैं, बहुत सारे हैं, कई तरीके ना कीता जा सागदा, question, बट जए एक root से मेल जवेरा, बाकिये से एक होर मेल method होंदा, उस method देना आप भी find कर सागदे हैं, जहां के में कर सागदे हैं, मैं दो तरीके देना, आप अलतार में समझान दे, कोशिश करूँगा, एक root मेल जवेरा, आप दूसरे से इस तरीके फाइन कर सागदे हैं, इस तरीके, काल विशाद एक question कीता सी, अप 3 बार लेख लोगे, अंतर लिखने हैं, असी coefficient, जो root मेल गया, वो आसी बार लेख लेणा, बाकिया जो coefficient है, आप माइनस 3, जो पिसिंग होब योद था, जीरो लि माइनस 16, फिर माइनस 16 उन 3 न मल्टिपलाई करो, माइनस 48, एथे फिर 0 ही आना चाहिदा, एह हुंदा रिमेंदा, किया आगया साथ डेकोल, एक constant term, ए x वाली, ए x स्केर वाली, so x स्केर, माइनस 16, 0, एधी हुन तो factor हो जाण रहें, एक x माइनस 4, एक x प्लस 4, 0, उत्थ एक फोर आजेगी, value एक माइनस 4 आजेगी, so all roots are, so all roots are, केड़े केड़े आगे, एक आया सी 3, एक आया 4, एक आया माइनस 4, एक तरीका ता सी A, ठीक है, यह थो तो ता कसे मिया, इस रिके भी कीता जा सागदा, अमीद करना ता नो समझा आ रही होएगी, दूसरा method है, cfcg product of root कर लेंदे, करना एक method देना अलिया, बढ़ता नो सम्झा होने चाहिए, product of roots, find कर लेंदे, product of root के निया आने, c-48 over 1, तो इतर जे प्रगाट कर दे, आपने जड़ जड़े roots, c, roots आपने को alpha minus alpha beta, minus 48, minus cancel out होगी, alpha square, beta दी value के नीग, calculate कर चुके हैं, 3, 48, minus cancel करती, so alpha square, 16 आ गया, तो alpha आ जोगा, plus minus 4, यही एक है answer आए, plus minus 4, सो इस तरीके भी किता जा सकथा, चाहिए तुसी स्टरीके कर लो, इतो स्टरीके, असारा, जो इस तरीके नहीं करना, हगी करोगे, फिर तुसी स्टरीके भी कर साकदे, मैं इते पादेना, और, इना जो कोई method भी दुसी कर साकदे, और, जो मैं दास चुकिया, चाहिए आजवे, sum of 2 roots 0, तामी यहीं करना, question तामी, root से 1 alpha, 1 minus alpha, 1 beta लेने, जेदा कह देना, 2 roots equal in magnitude, but opposite interaction, तामी, इस तरीके root लेने, चाहिए हो कह देना, नहीं करना, next question, हाँ, एक कम जुरूर कहरे करो, वीडियो लाइक कर दे करो, बात की स्टुडियों शेयर भी कर दे करो, तो आज जो बात वाद स्टूडियों फैदा हो सके, लाइक कर देना, और मेरा कर देना, कमेंट करके भी, यह वीडियो ता देखाम दी है, जा नहीं है, समझा रही है, जा नहीं समझा रही है, और next question करांगे, लो जी, एर या जी साटा, next question, given equation लिखोंगे पहले, statement की या के, some way equation given है, ये वाली, condition given, condition find करनी है, given है, कि some of two roots, should also be roots, जा मालनों किसे, वी question है, मालनों 3 root है है, एक 4 है, इन अदा sum के न 7, वह भी root होगा, इस तरी के क्या हो नहीं, sum of two roots is also root, एक अल कही गई है, इस question दे अंदर, फिर verify करनी है, कि same condition है ते applicable है, जड़ी असी ये दी condition find करनी हुए, एतने applicable है, जी applicable है आता फिर असी, उन्हों hence solve भी करना, hence solve करना मतलब होंदा, जो पिछे कीता होया हो, जो होना, पहला असी given equation लिखांगे, a not x cube, a one x square, a two x, a three is equal to zero, let its roots be, किरे roots लबाँगे, एक alpha ले लाँगे, एक beta ले लाँगे, एक एना दा sum ले लाँगे, क्योंकि उन्हें एक या, sum of two roots is also root, जी तुसी alpha दे beta दो roots ले रहे हैं, उन्हें दा जाँगे साम में हैं, वो भी root होएगा, इस करके एक ले लाँगे, रूट alpha बीटा ले लोगे, alpha प्लस बीटा, उस तो अगला साम में आफे तुसी sum of roots करोगे, उससी sum of roots करांगे, जहाँ एक तरिके नहों कीता जा सकता थी, हाँ चलो ठीक है, sum of roots minus a1 over a0, एक हम समझा चुकी हैं, और sum करेंगे, alpha प्लस बीटा, एदा होगे, sum प्लस एदा करेंगे, alpha प्लस बीटा, minus a1 over a0, इवी alpha प्लस बीटा, इवी alpha प्लस बीटा करेंगे होगे, alpha प्लस बीटा, minus a1 over a0, so alpha प्लस बीटा दी वैल्यू आगी, minus a1 over 2 a0, alpha प्लस बीटा किसी root, see, so एक root sum मिल गया, one root, one root is, केड़ा मिल गया, minus a1 over 2 a0, एक root मिल गया, और जिड़ा root मिल गया, ओ, गिवन एक्वेशन दो सैट्सपाई करेंगे, ठीक है जी, it satisfy equation number first, एक root मिल गया, ओ, गिवन एक्वेशन दो सैट्सपाई करूगा, क्योंके roots कर दे, सैट्सपाई, जोदों भी condition उची होगे, कोई एक root जे मिल गया ना, उन्हों एक्वेशन ची पुट कर दे ना, उत्वों अपने आप ही value आजानी है, वो condition आजानी है, आजी, स्टाट स्पाई कराएगे, a not additive, minus a1, a1 over 2a not cube, plus a1 x square, एक्स मीज़ा जो रूट है, माइनस एवान ओवर 2A0, सुकेर, प्लस A2, माइनस A1, ओवर 2A0, कि प्लस A3, 0, यह से सेट्स पर इकरा रदता, जो भी रूट आया से, अपाँ, एक्स रिखा पर रिपलेस कर रदता, कि आगया, A0, माइनस दा क्यूब, माइनस ही हमगा, ओके, एक आगया, A1 क्यूब, नीचे आगया, A8, A0, क्यूब, माइनस दा स्केर, प्लस होंदा, A1 स्केर, तेके, A1, A वाला, यह भी A1 क्यूब हो गया, ते आगया, 4, A0 स्केर, यह हो गया, माइनस, A1, A2, 2, A0, ते प्लस, A3, इक्वल टू, 0, इथे एक, A0, कैंसल आउट हो ज आगया, की बच्चया बाकी, माइनस, A1 क्यूब, ओवर, 8, A0 स्केर, प्लस, A1 क्यूब, ओवर, 4, A0 स्केर, A1, A2, ओवर, 2, A0, प्लस, A3, 0, ओना, की करिए, जो भी एदा, LC में यह उतना, मल्टिप्लाई कर देगे, मल्टिप्लाई बाए, ठीक्र, तुद्सी, A1 मुल्टिप्लाई कर सागते, फिर सारे, कैंसल तो, A1 क्यूब, ओवर, 3, A1, Q, ओवर, 2, A1, 2, Aipो, A0 स्केरना, एक A0 कैंसल होके A0 भी आना है अधिया आजना जी A3 A0 दा सुकेर is equal to 0 इन्हों simplify कर दें सेम पावर याथ वो आगया A1 cube minus 4 A0 A1 A2 plus 8 A0 सुकेर A3 एते पहुंच जगे तो तुसी एक स्टेप और देख रहे होने या जी answer आई गया और अगया simplify नहीं होना answer आ चुके A which is required condition एक E आगी which is required जो बुची गई थी एक बार मैं answer में ला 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 कि कोई mistake ना किती हो यापा कोई mistake हो सक दी है हाँ जी बेलोकुल ठीक ही हाँ जी अगया होने condition एक पहले पार दा answer आ गया उन्हेंने condition पुच्छे देख अपा condition देख दा होने ए जो condition आई है या ना एवाली इन्हों आपा सामके राख ले ना इदा इन्हों आपा पह कर देना अगया जी तांचो जने पेपर चाह करना जिरे चिजर माईता मार कर दाना जने पेपर चाह करना उत्ते आं सिर्फ एथे जावे इत्ते स्की कीता उदे अलब है उदा आने जाना सिर्फ एथे उदा आपा पेजना इता नो मिंटो मिल्टे जड़ी ओ पांच चो पांच नमबर देद वे इस तरीके दूसी बॉक्स वेच बंद करना जी दूसरी दूसरा फैदा एफ हुंदा इह मेरा स्टाईल है मिनों पता चल जाना मार लो मैं पेपर मारकिंग कर रहे हैं मिनों पता चल जाना कि एक किसे मेरे स्टूड़न जा या एक वश्चन कीता हुआ तो फिर मैं थोड़ा सेकंड पार्ट सेकंड पार्ट शुरू करें सेकंड पार्ट किये हैं कि देके उन कंडिशन एते एप्ली केबल या या पज़ चेक करना एक विश्चन केड़ी या एक एकस क्यूब माइनस एकस उस्टेर आ एक एकस वाली टर्म है नहीं और या थादी में 0 लेकले अपॉफिशंट ये दा नमबर 2 और उस ये सेम कंडिशन लगा नहीं या तो साम भी देखना पर ना कि ए नोट किना आ देखो ना फिर्ट एक वि एक एक विश्चन नमबर पास्ट तकी देख रहे हैं ए नोट दि ठांते 8 दखाई दे रहा ए वान दि ठांते माइनस 8 दखाई दे रहा ए टू 0 दखाई दे रहा पानू इसे तरीक्वे ए थ्री दी वैल्यू साटे को लागी बान आ ए नोट दी वैल्यू एट एट एवान दी माइनस एट ए टू दी जी रो दी ए थ्री दी वैल्यू किन्न आगे वान ए थ्री दी आगे वान शाड़ी कंडिशन की सी कंडिशन इस इस पान देखिए अंसर को ओसी ए वान क्योब ए वान क्योब माइनस फूर ए नोट ए वान ए टू प्लस एट ए नोट स्केर शायद एथे सी ए थ्री इस इकोल टू जीरो ए सी साड़ी कंडिशन ए फिर आसी वैल्यू सब्स्ट्टूड करांगे ए वान दी वैल्यू माइनस एट या माइनस एट क्योब लेहांगे माइनस फोर इ नोट दी वैल्यू ए है ए वन दी वैल्यू माइनस एकोल अदी वैल्यू माइनस एट ओगे माइनस एट नोट दी वैल्यूञ यह स्पेर हो गया, यह 3D value 1 is equal to 0, आत जिरो ही हो गया, होगी टर्म, minus 8 cube plus 8 cube 0, एक टर्म पॉस्टर वे कनेक्ट वे जिरो is equal to 0, कहांदा मीनिक यह, यह, which is true, which is true, कहांदा मीनिक यह है, कि same condition is पाड़ते भी applicable है, same condition is पाड़ते भी applicable है, second, second पे भी एक condition, fold कर दी, और अपा रूट्स के स्टीके find करने, तो इनन दी नेचरी कोजी होगी, कि जिली condition ओधी या, वो इननों में satisfy कर दी, जिदा दे रूट्स होदे होगे, उदा दे यदे होगे, उदे किस्टीके दे रूट्स सी, sum of two roots is also roots, तो अपाँ one root find कीता सी, एक root find कीता सी, अपाँ one root is की आया थी हो, जिन अपाँ alpha plus beta क्या सी, चीक्या, उदी value के नहीं आई सी, अपने को, उदी value आई सी, माइनस a1 over 2 a node, माइनस a1 over 2 a node, a1 दी value के नहीं है, माइनस 8, plus 8 हो गया, a node दी value के नहीं है, a, 8 cancel होगे, 1 by 2, एक root 1 by 2 आगया, जिता हम एक root मिल गया, तो बागी root तुसी इस में अधर देना, अलों कार सारी थे, 1 by 2 लिखोगे, 8 लिखोगे, इसे माइनस 8 लिखोगे, इसे 0 लिखोगे, फिर इसे लिखोगे, 1, 8 एक देन अतार लेना, 8 नू, 1 by 2 ना multiply करोगे, 4 आजएगा, माइनस 4 आगया, 4 नू, multiply करोगे, माइनस 2 आज़ाणगे, add करोगे, माइनस 2 आगया, माइनस 2 नू, multiply करोगे, माइनस 2 नू, multiply करोगे, माइन कि आजेगी equation 8x square minus 4x minus 2,0 तू देना ट्वाइड कर सकते हैं, साथे को आगया 4x square minus 2x minus 1,0 कि नहीं हो तुसी factorize करके वोजे roadside कर सकते हैं, वो अंसर आजेगा ठीक है जी, वो साथा किया जेगा, अंसर आजेगा तू इस तू देको, अंसर आणा, x नी वेल्यू आणिया, बान, plus minus, ऐस तू देको, एस तू देको, अंडर रूट 5, ओवर 4, इस तू देको, दो रूट यह आगे, एक रूट 1 by 2, वास उत्यों दो रूट आगे था, पाड़े तो एक बान बैटू दो रूर्स ये वाले सो इसे तरीक्ते हैं और क्वेश्चन आजी नेक्स्ट वो तुसी हुन आप ट्राई करना वो क्वेश्चन नंबर एट है या बेलकुल सेम या बागी क्वेश्चन असी अपने अगले लेक्चर करांगे मीद करदां कि तान मैं या इत बागी सो रहनों शेर भी करेंगे या थैंक्यू